Hey, welcome back. I am Dharmendra sir from DSL English, Dr. Mukherjee Nagar, Delhi. मेरे प्यारे दोस्त, अगर आप अंग्रेजी बोलना चाहते हो ना, सीखना चाहते हो ना, तो जैसा मैं करता हूं ना वैसा करो। सच्चाई यही है, इसे सच्चाई से देखो, जब तक एक्चुअली क्या है, अब तक रूल मेथड देता रहा मैं, आप मेरी बात सुन पा रहे हो ना, तो रूल्स मेथड्स ठीक है, आप समय पे पढ़ते रहो, वोकेबुलरी पढ़ते रहो, क्योंकि बिना वोकेबुलरी के स्पीकिंग नहीं, क्योंकि जो अंग्रेजी बोलते हैं उनके पास वोकेबुलरी कम से कम थाउजेंड टू थाउजेंड होते हैं, और हम लोगों के पास जो आप हैं, आपके पास वोकेबलरी सौ दो सौ है, तो वही सौ दो सौ फिलहाल जितना है आपके पास स्टॉक, उस सौ दो सौ को पहले बोलने का प्रयास करो। तो जैसा मैं कहता हूं वैसा करो और जैसा मैं करता हूं वैसा करो। आपके अंदर आप सब जितने भी स्टूडेंट्स हैं, ऑल ऑफ your students क्या करते हो कि आप शर्म करते हो। तो सबसे पहले देखो, शर्म नहीं करना है। सबसे पहले आपको प्लान बना, just to have to make a plan. एक प्लान बनाइए और उस प्लान को एग्जीक्यूट करिए कि भाई उसको कैसे सफल बनाना है। तो जैसे भी अंग्रेजी बोलने का हम प्रयास करते हैं, जैसे कि आपसे मुझे शिकायत है कि आप रीडिंग नहीं करते, घर पे आप चिल्लाकर नहीं पढ़ते, आप लिसनिंग नहीं कर रहे हो, रीडिंग नहीं कर रहे हो, हमने कहा है कि कुछ आप लिखने का प्रयास करना, वो भी आप नहीं कर पा रहे हो, तो आप कुछ कर नहीं पा रहे हो, बस खाली मेरा वीडियो देखते हो और इसी को बार बार देखते हो। इसके साथ कहा था कि इस वीडियो को हजार लोगों में शेयर करना और फोन पे बातें करना, वो भी नहीं कर पा रहे हो। तो आपको सबसे पहले कुछ करना है। जैसे आज मैं जैसे कर रहा हूं, मेरे साथ आप दोहराइएगा, मेरे साथ कीजिएगा, जो पूछूं वो बताइएगा, तब जाकर के आप आज फील करिए। देखिए मैं सोच रहा हूं अब क्या ना कि थोड़ा थोड़ा आपको आगे बढ़ाऊं, थोड़ा थोड़ा लिखाऊं। जैसे अब मैं चैलेंज लेता हूं, जैसे पहले चैलेंज लिया था तो वही चैलेंज बुलवाने का मैं ले रहा हूं, कोई डे वन डे टू नहीं दे रहा मैं आपको। आज मैं कोई डे का नाम नहीं लिखा जानबूझ करके, क्योंकि हर दिन मैं चाहता हूं बुलवाऊं, एवरी डे। आज का काम आज खत्म, कल का काम कल खत्म करेंगे। अब क्या है कि मैं डे वन डाल देता हूं तो मन में चिंता हो जाता है कि भाई डे वन है, डे टू आज आ गया, आप परेशान हो। तो पहले क्या काम करना है कि आज का वीडियो आज ही खत्म करेंगे, आपसे पूरा का पूरा बुलवाऊंगा, तब जाकर के आगे मैं बढ़ाऊंगा। मालूम चला पढ़ा दिया सब, अभी सर जहां थे वहीं है, बोलना कुछ नहीं आ रहा, तो काम सब गड़बड़ हो सकता है। इसलिए जितना सीखते हैं ना, परफेक्ट बन के निकलते हैं, तब मजा आएगा। और दोनों channel DSL learning, DSL English spoken और DSL English, ठीक है। चलिए देखते हैं फटाफट, मेरे साथ करने का प्रयास करो। अब देखो एक सेंटेंस मैं देता हूं यहाँ पे, देखिए बहुत ही सिंपल, स्ट्रक्चर के बिना अंग्रेजी नहीं होगा। तो सबसे पहला काम स्ट्रक्चर को याद रखिए। स्ट्रक्चर है subject plus V one V five other word. अब ये बताइए, जो बच्चे नए हैं, जो बच्चे फर्स्ट डे फर्स्ट टाइम यहाँ पे आए हैं, मुझे बताइए कि वी वन या वी फाइव, वी वन या वी परिचित हो ना भाई? वी वन वी फाइव मतलब प्रेजेंट टेंस। इसको बात मैं करता हूं, मेरी बात आप लिखते रहना, कॉपी कलम निकाल लो और लिखते रहना बेटा। इसको हम कहते हैं वी वन वी मतलब प्रेजेंट टेंस, ध्यान दीजिएगा।
प्रेजेंट टेंस कहते हैं इसको, राइट। प्रेजेंट टेंस का मतलब होता है वह एक्शन जो परमानेंट हो, वह एक्शन जो था है और रहेगा, वह एक्शन जो हैबिचुअल हो, वह एक्शन जो फ्यूचर प्लान्ड एक्शन हो, उस तरह एक्शन को हम सिंपल प्रेजेंट कहते हैं। अब देखिए सेंटेंस दिया हुआ है लूटता है। लूटना मतलब कोई सामान लूट लेता है। अब लूटने के बहुत सारे अंग्रेजी होता है। अब प्रेजेंट टेंस की बात है तो अंग्रेजी बनाने में सबसे पहले क्या चाहिए? सब्जेक्ट। सब्जेक्ट के बाद वर्ब चाहिए। मैं सिंपल दिया हूं, अब आपको सिंपल से दिया हूं, वह लूटता है। लूटना अंग्रेजी रॉब भी होता है, प्लंडर भी होता है। ध्यान देना, लूटने का रॉब भी होता है, प्लंडर भी होता है। प्लंडर, प्लंडर का मतलब ही लूटना होता है, है ना। तो वह लूटता है, ही रॉब्स या ही प्लंडर्स। अब देखो वह लूटता है, उसे लूटा जाता है। पहले इन दोनों में अंतर समझिए। वह लूटता है, उसे लूटा जाता है। मैं लूटता हूं, मुझे लूटा जाता है। तुम लूटते हो, तुम्हें लूटा जाता है। वे लोग लूटते हैं, वे लोग को लूटा जाता है। या वे लोग के स्थान पे यहाँ पे कर दें, उन्हें लूटा जाता है। इसको अगर मैं ऐसे हटा दूं और यहाँ पे कर दूं, उन्हें लूटा, उन्हें उन्हें लूटा जाता है, उन्हें लूटे जाते हैं या उन्हें लूटा जाता है। ठीक है बच्चे, उन्हें लूटा जाता है। लूटे के स्थान पर चाहे तो कर दें, उन्हें लूटा जाता है। ठीक है, उन्हें लूटा जाता है। लो ना पूरा काट दिया, उन्हें लूटा जाता है। समझो बढ़िया से। तो हमने संदेश दिया कि वे लोग लूटते हैं, उन्हें लूटा जाता है। अब देखिए सेंटेंस में पढ़ाने का जो प्रयास कर रहा हूं आपको, सबसे पहले मैं एक बुलवाऊंगा, आपको सब बोलना है। हमने बोला वह लूटता है, ही प्लंडर्स, ही रॉब्स। अब बताओ उन्हें लूटा जाता है। अब थोड़ा समझ लो यहाँ पे, क्योंकि बहुत बच्चे अज्ञान होते हैं, उन्हें नहीं पता क्या है। यह सेंटेंस एक्टिव हो गया और यह सेंटेंस पैसिव हो गया। लेकिन अब दिमाग पैसिव बोलते ही तुम लोगों का दिमाग चकरा जाता है कि यार पता नहीं कैसे बोला जाएगा। ये ऐसी पैसिव छोड़ो, एक्टिव पैसिव भूलो, टेंस बेंस भूलो। पहले ये ध्यान दो कि यह एक स्ट्रक्चर है जिसमें वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, वर्ब का फिफ्थ फॉर्म, सब्जेक्ट सिंगुलर तो वी फाइव लगाते हैं, सब्जेक्ट प्लूरल तो वी वन लगाते हैं। कई एक बार पढ़ा चुका हूं पीछे वाले वीडियो में, कई एक बार। तो we one भी पता होगा भाई, ही है तो रॉब्स होगा, आई होगा तो रॉब होगा, यू होगा तो इस सबको पता है। अब हमने कहा उसे लूटा जाता है। अब उसे लूटा जाता है, इसमें यू या जो उसे है वो कोई काम नहीं कर रहा, लूटने वाला कोई और है। देखो मैं लूटता हूं, ये मैं खुद काम कर रहा हूं, लेकिन मुझे लूटा जाता है तो लूट कोई और है। समझो बढ़िया से, पढ़ाने से काम नहीं चलेगा बेटा। आप मुंह नहीं खोलते हो और न समझने का प्रयास करते हो। अभी अमेंट कमेंट बंद करो, आपको तुलना इसमें, आप सब दुनिया छोड़ो, जो पढ़ा रहा हूं उसको पढ़ो। मैं सबको देख रहा हूं मोबाइल में, सबको देख रहा हूं तुम लोग क्या क्या लिख रहे हो, क्या कर रहे हो, कहां कहां ध्यान तुम लोगों का है। हमने कहा मैं लूटता हूं तो मैं काम कर रहा हूं ना, मुझे लूटा जाता है तो मैं कुछ कर रहा हूं, मैं तो पड़ा हूं, लूट कोई और लिया। तुम लूटते हो, तुम खुद लूट रहे हो सामान, सबका चोरी कर रहे हो। अरे लूटना का मतलब क्या हो? चोरी करना, डकैती करना को लूटना कहते हैं। हिंदी समझो तो तुम लूटते हो, फिर कहा तुम्हें लूटा जाता है, तुम्हें लूट कोई और रहा, तुम खड़े हो लूट के चला गया। वे लोग लूट, प्रैक्टिस बहुत कराऊंगा, सिर्फ नहीं नहीं हजारों हजार प्रैक्टिस करवाऊंगा, छोड़ूंगा बिना बुलाए नहीं। घर में तुम क्या सोच रहे हो कि Dharmendra Sir बैठे रहेंगे ना? शपथ लिया है सिखाने का, सिखाकर छोड़ूंगा। वे लोग लूटते हैं, उन्हें लूटा जाता है। एक सिस्टम से बना रहा हूं, इसी को बोलते हैं। बहुत सिंपल वर्ड है, वोकैबुलरी आता है, जितना जितना आता है ना उतना ही आज बुलवाऊंगा। देखो ना आज आज क्लास थोड़ा लंबा चलेगा, जितना बुलवाता हूं बोलो, अंग्रेजी हंड्रेड परसेंट आ जाएगा। चलो, वह लूटता है, he robs, he plunders, he robs, he plunders. अब बोलो उसे लूटा जाता है, ही इज रॉब्ड। अब देखो he is robbed, is M R के साथ we three लगाया, इसे भी प्रेजेंट टेंस ही कहते हैं। ये परफेक्ट टेंस मत समझना, इज एम आर के साथ we three आ जाए तो उसे परफेक्ट कहते हैं बेटा। ये चीज ध्यान रखना। मैं थोड़ा सा सिखा दूं बच्चों को, क्योंकि बच्चे ना थोड़ा नाजुक होते हैं, बच्चे नाजुक है। देखो बेटा, सब्जेक्ट के साथ अगर तुमने यहाँ पे देखो ध्यान दो, सब्जेक्ट के साथ we one या वी फाइव लगाया तो इसे हम प्रेजेंट कहते हैं, ठीक है। We one का मतलब हुआ प्लूरल और वी फाइव का मतलब हो गया सिंगुलर। वी फाइव का मतलब एस या ई एस होता है, राइट। अब सब्जेक्ट के साथ अगर इज एम आर, ध्यान देना, इज एम आर के बाद अगर we four लगाते हो तो ये कॉन्टिन्यूअस टेंस होता है, और we three लगाते हो तो प्रेजेंट टेंस का पैसिव वॉइस होता है। इसके बाद अगर नाउन या एडजेक्टिव लगाते हो तो ये नॉर्मल होता है। जैसे हमने कहा he is going to school, he is going to school, वह स्कूल जा रहा है, कंटिन्यूअस हो गया। हमने बोला कि she is sent, she is plundered, she is a student, she is mad, तो ये हो गया एक नॉर्मल सा, और we three लगा दिया तो पैसिव हो गया, प्रेजेंट का, प्रेजेंट का पैसिव वॉइस हो गया। खैर एनीवे इसको बात खत्म करो, स्क्रीनशॉट लेना चाहो ले लो, ये ध्यान देना बात को। खैर एनीवे यहां तक बात पहले ही पढ़ा चुका हूं आप लोगों को। बासिक वापिस यहां पे आइए, तो हमने कहा कि वह लूटता है, ही रॉब्स, उसे लूटा जाता है, he is robbed. I hope समझ में आ गया होगा। चलो अब अंग्रेजी तुम लोग बोलो, मैं नहीं बोलूं, तुम बोलो। अब बोलो मैं लूटता हूं, हाँ हाँ मैं लूटता हूं, आई रॉब, मुझे लूटा जाता है, I am robbed, I am robbed होगा ना बाबू, I am robbed. तुम लूटते हो, you plunder, plunder मतलब लूटना होता है, you plunder या you rob, तुम्हें लूटा जाता है, you are robbed. देखो you are robbed, you are plundered. वे लोग लूटते हैं, वे लोग का अंग्रेजी मैं धीरे धीरे पढ़ा रहा हूं ना, वे लोग का दे, लूटने का प्लंडर, दे प्लंडर, वे लूटते हैं, वे उन्हें उन्हें लुटाता है, they are plundered, they are robbed. समझ में आ गया? आप यहाँ देखो ना, they are robbed, they are plundered. बहुत बढ़िया। आप आपको सिखाना पड़ेगा पीट पाट करके। अगला देखो, मैं एग्जाम प्रैक्टिस करा रहा हूं, एक लिख रहा हूं, ऐसे ही लिखना है। मैं भेजता हूं, जैसे मैं किसी चीज को भेज दिया, मैं कलम भेज दिया, आदमी को भेज दिया, तो मैं भेज दिया, I send, I send this letter, I send you, है ना। जैसे मैं पत्र भेज दिया, तो मैं आपको छोटा छोटा पहले मुंह खोलोगे तब ना, तो मैं पत्र भेज भेजता हूं ना, I send this letter, I send, या सिंपल बोलो, हमने बोला मुझे भेजा जाता है, I am sent. अब आपको भी थ्री पता होना चाहिए कि भाई सेंड का भी थ्री क्या होता है, तो मुझे भेजा जाता है, I am sent. आगे देखो, तुम भेजते हो, you send, तुम्हें भेजा जाता है, you are sent. Structure याद है ना, तुम्हें का क्या होगा, यू, यू के साथ क्या लगाओगे, आर। भेजना का सेंट हो ही रहा है, देख रहे हो, you are sent, तुम्हें भेजा जाता है, तुम्हें भेजा जाता है, you are sent. जब व्यक्ति काम कोई और करे तो उसमें is am are V three लगाते हैं, उसको हिंदी में पैसिव वॉइस कहते हैं। वॉइस वॉइस ना आए तो कोई बात नहीं, अंग्रेजी बोलना तो आ जाएगा कि भाई काम अगर हम नहीं कर रहे हैं, कोई और कर रहा है तो we three लगाना, मैं ही करूंगा उसको टेंस कहते हैं, उसमें टेंस के अनुसार चलना, मैं नहीं कोई और कर रहा है तो we three लगाना। समझ पा रहे हो ना? देखो ना, मैं आदेश देता हूं, कहां मैं आदेश देता हूं तो मैं ही ना काम कर रहा हूं, तो हो जाएगा आई ऑर्डर, आई ऑर्डर, मैं आदेश देता हूं, है ना। जैसे मैं तुमको आदेश दूं, आई ऑर्डर यू, मुझे आदेश दिया जाता है। भाई हम खड़े हैं, कोई आदेश दे दिया, तो कोई आदेश दिया, देने वाला कोई और ना है, तो होगा मुझे आदेश दिया जाता है, तो क्या हो जाएगा, I am ordered, I I order, I am ordered, मैं इजाजत देता हूं। इजाजत क्या होता है, परमिट, तो I permit, है ना, क्या हो जाएगा, मुझे याद जाती है तो I am permitted. इजाजत मतलब परमिट देना, अधिकार देना, है ना, इस तरह से। तो बोलो समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? I permit, I am permitted. और देखो इस तरह से बेटा प्रैक्टिस करोगे तब जाके समझ में आएगा। अब देखो हमने यहाँ वोकैब लिख दिया, इंसल्ट का हिंदी सबको पता है, बोलो पता है कि नहीं अपमान। बोलो इनकरेज का हिंदी पता है कि नहीं, उत्साहित करना। बोलो रिक्वेस्ट का हिंदी पता है ना, बहुत बढ़िया, रिक्वेस्ट करना, निवेदन करना। बीट मतलब पीटना, पता है सब। बट मैं चाहता हूं कि जो आपको व्हाट एवर वोकैब, जितना भी वोकैबुलरी आपको याद है, तो जो वोकैब है उसी को सेंटेंस में फीड कर देना है। अब देखो इंसल्ट, तुम अपमान करते हो तो अपमान का वर्ड इंसल्ट पता है, लेकिन टेंस के साथ उसको एडजस्ट करना है। तुम अपमान करते हो तो क्या हो जाएगा, you insult. तुम्हारा अपमान किया जाता है, तुम नहीं कर रहे हो, तुम्हारा अपमान कोई और, समझ पा रहे हो?
मतलब मैं चाहता हूं कि वट एवर कम्स, जो दिमाग में आता हो ना, बस उसको बोलो एक बार। तुम्हारा अपमान किया जाता है तो क्या हो जाएगा? यू आर इंसल्टेड, है ना। स्ट्रक्चर पता है ना भाई, तुम्हारा अपमान किया था, तुम्हारा, तुम्हारा का, तुम का भी यू और तुम्हारा का भी, दोनों का यू होगा, इसका भी अंग्रेजी होगा। यह होगा यू इंसल्ट, क्योंकि तुम खुद किसी का इंसल्ट कर रहे हो और तुम्हारा अपमान किया जाता है, यू आर इंसल्टेड, है ना जी। देखो तुम प्रोत्साहन देते हो, मतलब तुम किसी को इनकरेज करते हो, तो तुम प्रोत्साहन देते हो तो क्या हो जाएगा? यू इनकरेज। किसको देते हो भाई? तुम चाहो तो आगे जोड़ सकते हो, तो you encourage the people, you encourage the student. मैं पहले स्ट्रक्चर चाहता हूं याद हो जाए, तो बोलो मेरे साथ, यू इनकरेज, तुम्हें प्रोत्साहन दिया जाता है, बोलो क्या हो जाएगा? यू आर इनकरेज्ड। स्ट्रक्चर पीछे वाला याद आ रहा है ना, यू आर इनकरेज्ड। कोई और कर रहा है, encouraged by the people, encouraged by the father, encourage, कुछ भी जोड़ सकते हो। वह पकड़ता है, वह पकड़ता है, पकड़ना का कैच, वह पकड़ता है, ही कैचेज, उसे पकड़ा जाता है, ही इज कॉट, है ना। तो बोलो मेरे साथ, तुम अपमान करते हो, यू इंसल्ट, तुम्हारा अपमान किया जाता है, यू आर इंसल्टेड। तुम प्रोत्साहन देते हो, यू इनकरेज, तुम्हें प्रोत्साहन दिया जाता है, यू आर इनकरेज्ड। वह पकड़ता है, ही कैचेस, उसे पकड़ा जाता है, he is caught, he is caught. Clear? आगे प्रैक्टिस करो। अब देखो हमने पास्ट ले लिया, बोलो पास्ट टेंस पता है ना, S plus V two plus other word, simple past tense का है कि नहीं है बाबू? अब देखो उसने पूछा, उससे पूछा गया, एक बना के दिखा दिया हूं, बाकी तुम्हें बनाना है। बोलो मेरे साथ, उसने पूछा, ही आस्क्ड, उससे पूछा गया, he was asked, he asked, he was asked, he asked, he was asked, उसे पूछा गया था। मान तुमने कहा अरे यह क्वेश्चन उसे पूछा गया था, दिस क्वेश्चन वाज आस्क्ड, है ना, तो ही वाज आस्क्ड, उससे पूछा गया। देख रहे हो, उसने दिया, ही गेव, उसने दिया, ही गेव, उसे दिया गया, उसे दिया गया, ही वाज गिवन, है ना जी, ही वाज गिवन। उसने सहायता की, सहायता करना क्या होता है, हेल्प, तो क्या हो जाएगा, ही हेल्प्ड, ही हेल्प्ड, उसकी सहायता की गई, he was helped, he helped, he was helped. उसने आदेश दिया, उसने आदेश दिया, ही ऑर्डर्ड, उसे आदेश दिया गया, ही वाज ऑर्डर्ड। तुम्हें आदेश दिया गया, यू वर ऑर्डर्ड। चलिए मैं अब बोलता हूं, तुम आदेश देते हो, यू ऑर्डर्ड, देते हो नहीं दिया, तुमने आदेश दिया, यू ऑर्डर्ड, तुम्हें आदेश दिया गया, You were ordered, बहुत बढ़िया। एक बोलो, उसने सहायता की, हाँ हाँ, ही, क्या गलती गलती बोल रहे हो, ही, हाँ हेल्प्ड, हाँ बहुत सुंदर, उसकी सहायता की गई, ही, हाँ was was, he was helped, बहुत बढ़िया। इस स्ट्रक्चर को याद करके ऐसे ऐसे बहुत सारे वोकैबुलरी आप लिख लें और लिख करके इसको याद करने का प्रयास करें। मैं आपके साथ 15 मिनट, 20 मिनट, 25 मिनट रहता हूं। इससे आपको हेल्प ये मिलता है कि बेसिक वोकैब आप कहोगे तो मैं आपको वोकैबुलरी भी दे दूंगा, लिस्ट दे दूंगा, और इसके साथ साथ बेसिक वोकैब भी जाएं, जो बेसिक अपना चैनल है DSL Spoken English, उस पर भी जाइए और दोनों को मिला करके साथ में पढ़िए, आपके लिए बेहतर है। मैं प्रतिदिन विदाउट गैपिंग मैं आ रहा हूं, इसका लाभ उठाइए, फायदा उठाइए। बस समझ पा रहे हैं, आप जितना बोलेंगे उतना बेहतर होगा, जितना बढ़िया बनेंगे उतना बेहतर होगा। फिर से मिलते हैं रात के 9 बजे। Thank you very much.